जी आ, मैं बुक वो पढ़ता हूँ जो मेरे कोई फैमिली वाले या दोस्त रेकमेंड करते हैं। जब मैं बुक की दुकान में जाता हूँ तो एकदम आ, ऐसे बच्चे की तरह हो जाता हूँ जैसा बच्चा टॉय स्टोर में होता है। आ, मुझे समझ में नहीं आता कि कौन कौन सी बुक ले जाऊँ और उन्हें पढ़ लूँ। नॉर्मली जब मेरे कोई फ्रेंड, जानने वाले, फैमिली वाले जब मुझे कोई बुक रेकमेंड करते हैं तो फिर मैं उस बुक को पढ़ता हूँ। बुक को ग्लांस किया, देखा, ठीक से पढ़ा नहीं, लेकिन मैं एक बात आपको बता सकता हूँ कि ये एक आ, खाने पर एक प्रैक्टिकल बुक है। वो लोग जिनका नाम है, जिनको लोग जानते हैं, जिनकी फिटनेस उनके चेहरे, उनकी तस्वीर में दिखाई देती है, आ, उनकी रेसिपीज़ हैं और उसके साथ साथ जो थ्रस्ट है वो हेल्दी फूड पर है, वीगन खाने पर है, वो खाना जो ट्री बेस्ड है, वो खाना जो जिसमें फाइबर है, वो खाना जो कि सेहत के लिए हर तरह से अच्छा है। इसमें मेरी फेवरेट रेसिपी तो जो मेरे बेटे ने मुझे दी है, आ, जो कि पोहा, आ, जो इस बुक में पब्लिश्ड है, that is my favourite recipe. और अभी अभी मेरी भाभी पूनम सिन्हा जी ने बताया कि सोनाक्षी का एक बहुत अच्छा रेसिपी है। मैं यहाँ से जाने के बाद आ, सोनाक्षी का उस रेसिपी को पढ़ूंगा, क्योंकि सोनाक्षी ने वाकई कुछ बढ़िया रेसिपी लिखी हुई, क्योंकि भाभी बहुत तारीफ़ कर रही थी अभी।
एक्चुअली uh, ये बुक uh, जब आई तो थोड़ी टाइम पहले आई है, लॉन्च अभी हुआ है, तो मैंने पहले ही ख़रीद लिया था क्योंकि uh, इसमें सारी जो रेसिपीज़ हैं uh, बहुत हेल्दी हैं और मेरा भी एक रेसिपी है इसमें uh, जो असमीज़ रेसिपी है बोरो टेंगा, बहुत हेल्दी है। सारे वैसे भी वीगन जो भी डिशेस होते हैं बहुत हेल्दी होते हैं और बहुत uh, आसान है इन्हें बनाना। Uh, मुझे किचन में ज़्यादा टाइम बिताना बिल्कुल नहीं अच्छा लगता, तो ये सबसे सारी जो रेसिपीज़ है बहुत आसान है, आप मिनटों में बना सकते हैं घर में, और इसीलिए मुझे बहुत पसंद है। और मैं अनुराधा को कंग्रेचुलेशंस कहना चाहती हूँ। ये बहुत बड़ी बात है कि एक purely vegan book you know जिसमें इतने सारे पर्सनल टचेस हैं, इतने सारे पर्सनल रेसिपीज़ हैं जो लोगों ने घर में बनाई है, you know वो इंक्लूड हुए हैं।
um, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, मैं uh, यहाँ पर uh, आने से डर रही थी। क्यों? क्योंकि अ, एक नॉन वेजिटेरियन के लिए एक अ, ऐसी बुक लॉन्च में भाग लेना अ, जो कि दी वीगन लाइफस्टाइल के बारे में हो, अ, थोड़ा सा अजीब लगता है। तो जब मैंने उनसे ये बात कही, उन्होंने कहा क्यों ना आप एक हफ्ते के लिए वीगन खाना खाना शुरू करते हैं। बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकता है मेरे लिए क्योंकि हर दिन मैं चिकन खाना पसंद करती हूँ। ऐसे में कोई मुझसे ये कहे कि आप चिकन खाना बंद करें और सब्जियों की तरफ अपना ध्यान दें, दूध पीना बंद करें, दूध के बजाय सोया मिल्क पीना शुरू करें, आ, आसान नहीं होगा, लेकिन क्योंकि ये एक चैलेंज है, मैं इसे आ, स्वीकार करना चाहती हूँ, मैं पीछे नहीं हटूंगी और आ, मुझे ऐसा लगता है कि बहुत मज़ा आएगा।
Oh, that's correct. I hardly go to any events because for me, I have to have a good reason to go for an event because I'm a very private person. I just like to be alone. But uh, this is a very special book. First of all, for me, it's special because it's written by my friend Anuradha. And uh, it's all about vegan recipes. However, what is interesting about it is that it has a lot of different recipes uh, done by a lot of celebrities, and I'm one of them. I have contributed with one recipe and uh, one little story. It's basically about, uh, you know, eating healthy, having vegan meals, yet obviously not compromising on the taste or anything like that. It's really yummy and very nicely done with beautiful pictures.
<laughs> I think me and Anuradha have one thing in common, and that is we love uh, animals. And uh, she was uh, associated with PETA for many, many years. And um, what else can I say? Vegetarian, to encourage people to go vegan, to go vegetarian. And uh, obviously, when celebrities do one thing, everybody wants to follow. I think it's very healthy. It's a wonderful book. Even if you can go vegan for a, for once a day, I mean, one day in a week, it would be good. So I'm here to encourage people to go vegan and also to congratulate Anuradha. I, when I go out to eat, I normally eat Italian because my hands don't get messy. <laughs> It doesn't smell. It's easy to eat. And I get full in small portions because it's pretty cheesy. But otherwise, at home, I like Indian food.
Well, uh, Anuradha हमारी बहुत ही करीबी और प्यारी दोस्त है और uh, हमें बहुत अच्छा लगा जब उन्होंने बताया कि ये बुक uh, लिख रही हैं और वेगन के ऊपर है, जो कि मुझे लगता है कि आज के ज़माने में uh, ये एक बहुत अच्छा uh, cause. It's not a cause, but it's a nice thing that she's come out with this book, and uh, it's a, a healthy way of living. And she has been speaking to us about this since a long time. लेकिन हम लोग uh, उस समय थोड़े रेडी नहीं थे, लेकिन अब मुझे लगता है कि हम लोग भी कुछ कुछ वेगन होना चाहेंगे, because uh, उसने जो एक्सप्लेन किया है हमें कि वेगन होने से क्या फ़ायदे होते हैं और uh, एक हेल्थ के लिए ये कितना अच्छा है। That's why I think we should really follow it and Anuradha has done a great job. अब देखो, मेरी मेरी खास रेसिपीज तो बहुत ही है, because मेरे हस्बैंड बहुत uh, पसंद करते हैं गुड फूड को, और uh, मैंने uh, पूरा बिहारी खाना सीखा अपने सासू माँ से, और स्पेशली जो सरसों की मछली है वो मेरे सारे दोस्त जितने भी हैं, सोनाक्षी के को स्टार्स हैं, उनको वो बहुत पसंद है, तो मैं वो बहुत अच्छी तरह से बनाती हूँ।